क्राइम पेट्रोल सीरियल से एक दबंग पुलिस ओफिसर की छवी बना चुके गुलशन पांडे ने उधेपूर में एक आर्ट फिल्म की शुटिंग पूरी की इस फिल्म में उधेपूर के थेटर आर्टिस्ट को भी मोका दिया गया दिगज प्रोडक्शन के बेनर तले बन फिल्म का नाम हरजी है जो करीब एक महबात दे लिजोगी फिल्म में मुक्ही किरदा निबा रहे गुलशन पांडे ने बताए कि यह फिल्म एक हैंडीकप्ड मैला डांसर के सपनों से जुड़ी है इसमें बताए गया कि विप्रित परिस्तितियों में कैसे मैला अपने कला के दम पर देश का नाम रोशन कर रही है फिल्म के निदेशक अभिशक जोशिन बताए कि इस फिल्म की कहानी हिमानशुपट ने लिखी हो डियोपी यश्वंडिया अर्सा हुए इसकी शुटिंग फूरी कर ली गई हो फोस्प्रोडक्शन का कारी के सियल द्वारा किया जा बारत हैं इसमें बाद के संसादनों से पिछली बनती हैं रातों से बनती हैं विजन से बनती हैं जो इन लोगों के पास है मैं आप की पूरी टीम को बताँए झाली विडिये और जब फिल्म बहुत अची अच्री अर्जीव है अच्छे सब्जेक्ट पर ये अच्छी फिल्म थी और जब भी उद्धेपुर नाम आता है मेरे कानों में तो मेरी बांचे खिल जाते हैं उद्धेपुर में जो है राजस्तान का सबसे खुबसूरत शेर लगता है और इसमें कोई संदेज नहीं है भी और यहां के लोग भी बहुत अच्छे हैं काम करके यहां कि ही फिल्म साइकल में मैं एक अलग भूमिका में था इसमें थोड़ी और एक अलग भूमिका में हूं तो अलग अलग जब डिफरेंट चीजें करने का मौका किसी एक अलाकार को मिलता है तो शायद उसकी वो मेहनत नजर आने लगती है जो उसने पिछले समय में थेटर को ठोनी यृवनें सीखने के समय णिष्टी लिवारा संदेश संदेश देती है कि कोई भी पहना जन्द140 में आपको आगे बढ़ने से रोकता है तो बहानों को छोड़ दीजिस्ये मेरे पस पैसा होता तो ये कर लेता मेरे पास मैं खूबसूरत होता तो ये कर लेता मैं स्वस्थ होता तो वो कर लेता ये सब बहान है आपको करने का इरादा करना है और आप जो चाहते हैं वो कर सकते हैं बस आपके इरादे मजबूत चाहिए